हाय गाइस, ये देवांग मशहूर this side. Stock market में पैसे कमाने के काफी अलग-अलग तरीके होते हैं। इंट्राडे हो गया, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस हो गया, शॉर्ट टर्म ट्रेड्स हो गए, पोजिशनल ट्रेड्स हो गए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग हो गया, मिड टर्म इन्वेस्टिंग हो गया। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Swing trading की। अगर आपने ये सोच लिया है कि हमें को स्विंग ट्रेड ही करना है, क्या मुझे इसी साइड में ही करियर बनाना है, क्या आप इसे एक्सप्लोर कर रहे हैं, तो एक सवाल जो कि बहुत जेन्युइन सवाल भी होता है वो ज़रूर आता है, वो ये है कि क्या Swing trading में बहुत अमीर या बहुत रिच बना जा सकता है? इसी सवाल का जवाब हम इस वीडियो में समझेंगे और साथ में मैं आपको पूरा प्लान भी बनाऊंगा कि किस तरीके से आपको आपके रिच होने के प्लान को एग्जीक्यूट करना है। सबसे पहले यहाँ पे एक चीज को समझना बहुत जरूरी है, उसके बाद ही मैं किसी डिटेल में जाऊंगा, वो ये कि यहाँ पे रिच की डेफिनेशन क्या है। देखिए, हर एक के लिए रिच का मतलब अलग-अलग होता है। किसी के लिए 10 लाख मतलब रिच, किसी के लिए 1 करोड़ मतलब रिच, किसी के लिए 10 करोड़, किसी के लिए 20 करोड़, हो सकता है किसी के लिए 50 करोड़ का मतलब हो कि रिच होना। तो आपको यहाँ पे एक चीज जो करनी है वो ये कि आप यहाँ पे रिच मत सोचिए, यहाँ आपको कोई एक फिगर को क्वांटिफाई करना पड़ेगा कि यार मेरे लिए रिच होना मतलब 1 करोड़ रुपए, मेरे लिए रिच होना यानी कि 2 करोड़ रुपए। आपको पहला एक शॉर्ट टर्म प्लान बनाना पड़ेगा जो कि 4-5 साल का रहेगा कि 4-5 साल में आप कितने पैसे कमाना चाहते हैं stock market से, क्या आपका सपना है 4 साल में stock market में कितना रिच बनने का। तो ये वेग टर्म है रिच, इसको पहले आप क्वांटिफाई करिए। अब हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें कि हम ऐसा मानते हैं कि 1 करोड़ हमारे लिए रिच होना है। चलिए हम मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ और हम उसमें फिर कैलकुलेशंस में जाते हैं और देखते हैं कि उसके लिए क्या बैकवर्ड स्ट्रैटेजी रहेगी और क्या वो कितनी रियलिस्टिक है, वो भी हम इससे समझते हैं। अभी आपकी स्क्रीन पे आपको कुछ कैलकुलेशंस दिख रहे होंगे, मैं आपको बताता हूँ ये क्या है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये एग्जाम्पल लिया है कि आपका स्टार्टिंग कैपिटल आज 10 लाख रुपीज है एंड उसका सिंपल लॉजिक ये है, 10 लाख रुपीज एक अच्छा अमाउंट होता है Swing trading करने के लिए, स्टार्ट करने के लिए। अगर आपके पास इसके नीचे का कुछ कैपिटल है तो ऐसा नहीं कि उससे भी कुछ हो ही नहीं सकता, बट अगर आपका 10 लाख 15 लाख का कैपिटल है तो आप एक कम से कम पीस ऑफ माइंड पे रहते हैं, क्योंकि मार्केट्स में अनसर्टेनिटी होती है, काफी अप्स एंड डाउन्स होते हैं। कभी-कभी ऐसा भी टाइम आता है जहां पे आपको ट्रेड नहीं मिलेगी, मंथ 1.5 मंथ 2 मंथ्स तक भी हो सकता है अगर मार्केट बहुत बेकार चल रहा है, तो उस टाइम पे आपको साइकोलॉजिकल प्रेशर पड़ सकता है अगर आपका कैपिटल बहुत कम है। तो यहाँ पे 10 लाख से हम स्टार्ट करेंगे, हमने लिए 4 इयर्स और एंड गोल है कि हम इस 10 लाख को 10 टाइम्स कर दे, यानी कि 10 लाख से 1 करोड़ तक 4 साल में पहुंच जाए। अब इसके लिए जो हमको CAGR रिटर्न चाहिएगा हर ईयर, तो मैंने ऑलरेडी कैलकुलेट करके रखा है, ये है 78%। आप मुझे बहुत लोग सोच रहे होंगे अरे ये क्या बात हुई, 10 गुना हमको करना है 4 साल में, तो 78% कैसे? मैं आपको बताता हूँ कि अभी 4 साल में 10 लाख का 1 करोड़ कैसे बनेगा। और उसके बाद हम इस प्लान के माइन्यूट डिटेल्स तक में जाएंगे कि हमको एग्जैक्टली करना क्या होगा। पहले साल पे अगर हम आएंगे तो ये 10 लाख का 10 लाख मल्टीप्लाइड बाय।
तो यहाँ पे हमको फर्स्ट ईयर एंड पे 10 लाख का 17 लाख 78,000 हो जाएगा। अगर हम सेकेंड ईयर में आते हैं तो हमको 17 lakhs multiplied by 31 lakhs. Third year पे आते हैं हम, तो मैं उसको कॉपी पेस्ट ही कर देता हूं, तो ये 56 लैक्स हो जाएगा। और अगर हम फोर्थ ईयर पे आते हैं तो ये 56 लाख का 1 करोड़ हो जाएगा। तो इस तरीके से कंपाउंडिंग प्रोग्रेस करती है। तो सुनने में ये बड़ा बहुत ज्यादा लगता है कि 10 टाइम्स इन 4 इयर्स, पर अगर, अगर आप उसको थोड़ा सा डीप जाके लॉजिकल सोचे तो हमको हर साल 78% रिटर्न चाहिए। अब ये 78% आएगा कैसे? सिर्फ ये बनाने से तो नहीं आएगा। चलते चलिए हम इसका देखते हैं माइन्यूट डिटेल्स कि इसके लिए प्लान क्या करना होगा। इसके लिए हमारे पास है ट्रेडिंग प्लान। इसमें मैंने कुछ पर्टिकुलर चीजें हैं वो लिखी है और साथ में आपको इसका लॉजिक भी। आप हमेशा stock market में सही नहीं होंगे, इसलिए मैंने प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग 60% ली है कि अगर आप 10 ट्रेड लेते हैं तो 4 में आपका स्टॉप लॉस हिट हो ही जाएगा। और आप एवरेज रिस्क रिवॉर्ड जो आपको फोकस करना है हमेशा वो रखना है थर्ड का, क्या इससे ज्यादा जितना ज्यादा हो उतना अच्छा है, पर आपको एटलीस्ट 3 का रिस्क रिवॉर्ड पे वर्क करना चाहिए। रिस्क रिवॉर्ड 1:1, 1:2 पे मैक्सिमम लोग वर्क करते हैं, इसलिए आपको उनसे भी आगे निकलने के बारे में सोचना है, इसलिए टारगेट आपको 1:3 रखना है। एवरेज लॉस 6%, ये मैंने कैसे डिराइव करा, क्योंकि जितने भी swing trading में बहुत एक्सपर्ट लोग हैं वो सब के लाइफ के अगर आप एवरेज लॉसेस देखेंगे जब वो गलत हुए तो वो 6% के आसपास रहे, इसका 3 टाइम्स कर देते हैं तो 18% का गेन हो जाता है जब आप सही होते हैं। नंबर ऑफ ट्रेड्स मैंने लिए 120, यानी कि मंथ में आपको 10 ट्रेड्स लेनी है जो कि रीजनेबल है। पोजीशन साइज 8%, यानी कि यहाँ पे आपको हर ट्रेड 8% ऑफ कैपिटल लेनी होगी। तो आपको ये कुछ ऐसे डेटा है जिसकी जरूरत सबसे पहले पड़ने वाली है, ठीक है। अगर आप बिल्कुल स्टार्ट करने का सोच रहे हैं तो हो सकता है अभी आपके पास ये डेटा ही नहीं हो। अगर आप बिल्कुल ही नए हैं जिनको अभी stock markets के बारे में कुछ मालूम ही नहीं है, तो मैं यहाँ पर आपको एक सजेशन देना चाहता हूँ, वो ये कि आपको अभी ये डेटा इकट्ठा करने पे पहले टाइम लगाना चाहिए। तो अगर आप सोच रहे हैं कि आप जॉब छोड़ के चालू कर देंगे stock markets में, आज कुछ भी नहीं आता और, तो आप अदरवाइज मत लीजिएगा। और मैं आपको डिमोटिवेट भी नहीं करना चाहता हूँ, आप बहुत गलत सोच रहे हैं। अगर आप सब छोड़ के आप सीखना चालू करेंगे तो आप सिर्फ टाइम वेस्ट कर रहे हैं। प्रोडक्टिव चीज ये है कि आप एटलीस्ट 3 साल stock markets में पहले आप अच्छे से ट्रैक करिए, आप पोजीशंस लिए और ये डेटा तक पहुंचिए कि आपका ये डेटा कैसे आ रहा है। आपने 100 ट्रेड ली तो उसमें से कितनी सही हुई, उसमें आपका एवरेज गेन क्या है, कितनी गलत हुई, एवरेज लॉस क्या हुआ, नंबर ऑफ ट्रेड आप कितनी मैनेज कर पा रहे हो एक मंथ में, क्या आप मनी को उतना तेज रोटेट कर पा रहे हो, आप कितनी पोजीशन साइज से कंफर्टेबल हो, क्या आप 8, 10, 15% तक कंसंट्रेटेड पोजीशन ले पा रहे हो कि नहीं। अगर आपके पास ये डेटा ही नहीं है अभी, तो सबसे पहला टास्क है आपका ये डेटा इकट्ठा करना एटलीस्ट फॉर 3 इयर्स। जब क्या डेटा इकट्ठा हो जाएगा तो आपको समझ में आएगा कि आप एक्चुअली में परफॉर्म कैसे कर रहे हो। और अगर आप ऑलरेडी कर रहे हो, ये डेटा आपके पास ही है, तो आपके लिए ये चीजें समझना और इजी हो जाती है।
तो आपका जो टाइम रहेगा वो सीधे आप फोर ईयर से चालू कर सकते हैं। और अगर आप नए हैं तो मैं four plus three seven years आपको बताऊंगा। तीन साल आप अपने आप पे फोकस करिए और फिर चार साल आप इस प्लान पे कि आप जो भी कैपिटल आपने तीन साल में जितना भी सीख के करा है उसको आप दस गुना कैसे करें। तो यहाँ पे अगर आप इस तरीके से चलेंगे और आपका ये स्टैटिस्टिक्स रहेगा, इस हिसाब से आप ईयर एंड पे जो है वो 81% पे पहुंच जाएंगे, क्योंकि आपका capital when you will win, you will win 1.4% which is 8% into 18%, and जब आप गलत होंगे तो आप minus six percent into eight percent पे आपका लॉस है, तो point four eight percent of capital आपका हर ट्रेड का नुकसान होगा। और इतना जब भी आप सही होते हैं तो 1.4% आप अर्न करेंगे। अगर आप यही करते जाएंगे 120 बार तो एंड रिजल्ट 81% है। साथ में आपका यहाँ कुछ ट्रेडिंग कॉस्ट हो जाएगा 2-3% का, तो वो सब हटाकर 78% आप सोच सकते हैं कि 77-78% तक का आपका रिटर्न एंड में आ जाएगा। इसके बाद जो कैपिटल गेन है वो सब मैं इसमें नहीं जोड़ रहा हूँ, हम सिर्फ swing trading से कितना पैसा 10 गुना करना है उस पर फोकस कर रहे हैं। टैक्सेशन वगैरह वो सब चीजें इसके बाद की बात है, वो जो इनकम टैक्स के हिसाब से लगता है वो लगेगा ही लगेगा। जैसे कि मैंने शुरुआत में बोला, रिच होना एक काफी रिलेटिव टर्म है। अगर आप यहाँ 20 लाख से चालू कर रहे हैं तो हो सकता है आपका 3 करोड़ का ओवरऑल एंड गोल हो। तो आपको उस तरीके से देखना पड़ेगा कि क्या यहाँ पे जो सीएजीआर निकल रहा है वो एक्चुअली आप अभी आपकी करंट परफॉर्मेंस की जो डेटा है उसके हिसाब से आप कर पाएंगे कि नहीं। और अगर नहीं कर पाएंगे तो दो ही चीजें, या तो आप परफॉर्मेंस को इंप्रूव करिए बिना प्रेशर लिए, या आप इस 4 साल को 5 साल कर दीजिए, या 5 को 6 कर दीजिए, या रिवर्सली 4 का 3 भी कर सकते हैं अगर इस डेटा से भी अच्छा डेटा आपका खुद का परफॉर्मेंस का निकल रहा है। तो ये है एक प्लान और आपको इसी तरीके से आपकी सोच रखनी है। और आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब मत करना भूलिएगा। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो पे। Thank you for watching. CA Devang Maheshwari.